सो दोस्तों, बहुत दिनों के बाद Macromaxe का एक नया स्मार्टफोन लॉन्च हो गया है। जी हाँ दोस्तों, बात करने वाले हैं Macromaxe in note 2 smartphone के बारे में। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इस स्मार्टफोन के बारे में सब कुछ डिटेल में बताने वाले हैं। इस स्मार्टफोन का स्पेसिफिकेशन क्या है और इस स्मार्टफोन का Official Price क्या है। सो दोस्तों, वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना और इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि ऐसे ही नए नए वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले से। सो दोस्तों, इसमें आपको 6.43 इंच का full H D plus AMOLED display मिल जाता है। 409 PPI के साथ आता है। इसमें आपको कोई भी हाईएस्ट रिफ्रेश रेट नहीं मिलता है, बस 60 हर्ट्ज का स्टैंडर्ड रिफ्रेश रेट मिल जाता है। 515 निट्स का टाइपिकल ब्राइटनेस मिल जाता है, 415 निट्स का पीक ब्राइटनेस मिल जाता है और आगे कोरेनिंग गोरिल्ला ग्लास 3 का स्क्रीन प्रोटेक्शन मिल जाता है। छोटे से पंच होल के साथ आता है, नीचे थोड़ा सा चिन्ह दिखाई देगा, बेजललेस डिस्प्ले है, देखने में बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन दिखाई देता है। देखो यार, ये जो स्मार्टफोन है अपने price रेंज में बहुत ही ज़्यादा अच्छा डिस्प्ले स्पेसिफिकेशन दे देता है। ओवरऑल डिस्प्ले वाइज ये स्मार्टफोन बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। सो दोस्तों, बात करें इस स्मार्टफोन की कैमरे की, तो ये स्मार्टफोन अपने price रेंज में कैमरा भी बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन दे देता है। बैक में आपको फोर कैमरा सेटअप मिल जाता है। पहला है 48 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा और दूसरा है 5 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और तीसरा है 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर और चौथा है 2 मेगापिक्सल का माइक्रो सेंसर। सो दोस्तों, बात करें सेल्फी कैमरे की, तो फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है, छोटे से पंच होल के साथ आता है। सो दोस्तों, इस स्मार्टफोन का बैक कैमरा भी बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है, इसमें आप अच्छे क्वालिटी में वीडियो भी बना सकते हो और फ्रंट कैमरा भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, इसमें आप अच्छे क्वालिटी में सेल्फी भी क्लिक कर सकते हो। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इस फोन की मेन स्पेसिफिकेशन की। सो दोस्तों, इसमें आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है, U F S two point one का स्टोरेज सपोर्ट मिल जाता है, L P D D R four X type RAM मिल जाता है। बात करें इस स्मार्टफोन की बैटरी की, तो इसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है जो कि 30 वाट फास्ट चार्जर को सपोर्ट करता है। एंड्रॉयड 11 के साथ आता है, स्टॉक एंड्रॉयड पे बेस्ड रहेगा। सो दोस्तों, बात करें इस स्मार्टफोन की कनेक्टिविटी की, इसमें आपको WiFi, Bluetooth 5.0, GPS, USB type C port, इन सभी का कनेक्टिविटी मिल जाता है और साथ ही आपको 3.5 mm का जैक भी देखने को मिल जाता है। इसी के साथ में आपको एडवांस बीसी लिक्विड कूलिंग का सपोर्ट भी मिल जाता है। सो दोस्तों, बात करें इस स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस की, इसमें आपको मीडियाटेक का दमदार प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। इसमें आपको मीडियाटेक हीलियो जी नाइन्टी फाइव का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है और ये एक गेमिंग प्रोसेसर है जो 12 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पे बेस्ड एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। माली जी फिफ्टी सेवन एम सी टू का जी पी यू मिल जाता है। सो दोस्तों, परफॉर्मेंस वाइज कोई दिक्कत नहीं होगी, इसमें आप हाई ग्राफिक पर गेम वगैरह इजीली बड़े आसानी से खेल सकते हो।
Day to day smartphone rocket के जैसा चलेगा क्योंकि बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन प्रोसेसर है। सो दोस्तों बात करें इस स्मार्टफोन की डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की, तो डिज़ाइन वाइज देखोगे ये स्मार्टफोन देखने में बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन दिखाई देता है। इसका जो कैमरा हाउसिंग है देखने में बहुत ही ज़्यादा कमाल का दिखाई देता है, यूनिक लुक दे देता है। और इस स्मार्टफोन का कलर भी बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन दिखाई देता है। आगे से देखोगे तो छोटे से पंच होल के साथ आता है, नीचे चिन्ह दिखाई देगा, बेजललेस डिस्प्ले है, देखने में बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन दिखाई देता है। बिल्ड वाइज देखोगे तो ग्लास बैक मिल जाता है, प्लास्टिक फ्रेम मिल जाता है और आगे कोरेनिंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का स्क्रीन प्रोटेक्शन मिल जाता है। सो दोस्तों ये स्मार्टफोन डिजाइन और बिल्ड वाइज बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। ये स्मार्टफोन इंडिया में लॉन्च हो गया है। बात करें इस स्मार्टफोन की price की, तो ये स्मार्टफोन सिर्फ एक ही रैम वेरिएंट में लॉन्च हुआ है, चार जी बी का रैम और चौंसठ जी बी का इंटरनल, जिसका price है तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये। सो दोस्तों इस स्मार्टफोन का प्राइसिंग कैसे लग रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। सो दोस्तों इस स्मार्टफोन का पहला सेल तीस जनवरी सुबह बारह बजे फ्लिपकार्ट पे रहने वाला है। सो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक जरूर कर देना और इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि ऐसे नए नए वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।